नमस्कार, मैं Ravish Kumar. जिस वक्त जिस वक्त G20 की बैठक के लिए कई देशों के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दिल्ली आने की तैयारी में हैं, उसी वक्त उसी वक्त भारत सरकार यह बहस क्यों छेड़ना चाहती है कि भारत का नाम अब INDIA नहीं होगा, इसे बदला जाएगा। क्या सरकार को यह अंदाजा हो गया है कि G20 की बैठक से कुछ भी नहीं निकलने वाला है, इसलिए बैठक के पहले ही भारत की जनता का ध्यान दूसरे मुद्दों में उलझा दिया जाए? आज कई जगहों पर यह खबर चलने लगी कि संसद के विशेष सत्र में संविधान के पन्नों से INDIA हटा दिया जाएगा, अब केवल भारत रहेगा। जबकि आर्टिकल 1 में लिखा है कि India that is Bharat shall be a union of states. Hindi में लिखा है कि भारत अर्थात INDIA राज्यों का संघ होगा। क्या यह इतना बड़ा मसला है या धब्बा है कि INDIA मिटा दिया जाएगा, वो भी तब जब कम से कम दिल्ली को मेहमानों के स्वागत के लिए तैयार रहने को कहा जा रहा है, घंटों जाम में रहने को कहा जा रहा है। आखिर सरकार चाहती क्या है? यह वक्त था कि सरकार विपक्ष को साध लेती ताकि मेहमानों के सामने राजनीतिक एकता का प्रदर्शन किया जा सके। लेकिन जिस तरह शी जिनपिंग नहीं आकर भारत को चिढ़ा रहे हैं, देश के भीतर विपक्ष को भी चिढ़ाया जा रहा है। इस वक्त सरकार विपक्ष के गठबंधन के नए नाम को निपटाने में लगी है। आप हिंदी में सोचिए, सरलता से सोचिए, संविधान के पन्ने से INDIA हटा देंगे तो क्या गठबंधन का नाम भी हटाना पड़ेगा? वो गैर कानूनी हो जाएगा क्या? तब फिर यह सब ऐन मौके पर क्यों फैलाया जा रहा है जब G20 की बैठक होने वाली है? क्या इसलिए कि शी जिनपिंग के नहीं आने की चर्चा ना हो, G20 की चुनौतियों और नाकामियों की चर्चा ना हो? आज खबरें चलने लगी कि सरकार संशोधन करने जा रही है, अब INDIA हटा दिया जाएगा। आए दिन विशेष सत्र को लेकर तरह-तरह की खबरें चलाई जा रही हैं। G20 से ज्यादा इसी की खबरें चल रही हैं। 5 सितंबर की दोपहर सूत्रों के हवाले से खबर चलने लगी कि INDIA का नाम भारत बदलने को लेकर सरकार द्वारा संसद के विशेष सत्र में प्रस्ताव लाया जा सकता है। मानसून सत्र में भी भाजपा सांसदों ने मांग की थी कि INDIA शब्द को संविधान से हटा दिया जाए क्योंकि यह गुलामी का प्रतीक है। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने लिखा है कि रिपब्लिक ऑफ भारत, हम गौरवान्वित और खुश हैं कि हमारी सभ्यता अमृतकाल की ओर बुलंदी से जा रही है। विपक्ष ने अपने गठबंधन का नाम INDIA क्या रख लिया? सरकार और बीजेपी में इतनी घबराहट मच गई है। अभी तक देश के लिए INDIA INDIA सभी करते थे, क्या वो भारत का अपमान कर रहे थे? जिन लोगों ने मोहब्बत से INDIA कहा, क्या उन्होंने भारत का कम सम्मान किया?
कितने ही गीतों में, कविताओं में INDIA है, क्या वहाँ से भी यह बदल दिया जाएगा? क्या ये सरकार अब सारे जरूरी काम छोड़कर यही सब करने जा रही है? G20 के प्रचार में हर जगह इस्तेमाल होने वाले INDIA नाम को अचानक समारोह के खत्म होने से पहले गुलामी के प्रतीक के रूप में देखा जा रहा है, दिखाया जा रहा है। यह पहले क्यों नहीं दिखा? सवाल है कि अगर देश का नाम बदला जाता है तो क्या मात्र इसलिए कि विपक्ष NDA के विरुद्ध एकजुट हो गया है और उसके गठबंधन के नामों का सार INDIA है? मोदी कार्यकाल के 9 साल में इस नाम की गुलामी को दूर करने का ख्याल नहीं आता है। जुलाई में विपक्ष के गठबंधन ने अपना नाम INDIA क्या रख लिया, बस तभी से सत्ता पक्ष को इसमें गुलामी नजर आने लगी है। क्या यह विपक्ष का इतना बड़ा मास्टर स्ट्रोक है? G20 का नारा है एक पृथ्वी, एक परिवार और एक भविष्य, लेकिन इस नारे की एकता बिखरती नजर आ रही है। केवल रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के नहीं आने का मामला नहीं है, बल्कि BHARAT के भीतर भी INDIA बनाम BHARAT को लेकर विवाद हो गया है। राष्ट्रपति भवन की तरफ से 9 सितंबर को होने वाले रात्रि भोज के लिए निमंत्रण पत्र जारी हुआ है। उसमें प्रेसिडेंट ऑफ BHARAT लिखा है। आमतौर पर अंग्रेजी में प्रेसिडेंट ऑफ INDIA लिखा जाता था। इस बात को लेकर कांग्रेस सहित तमाम विपक्षी दलों ने ऐतराज कर दिया। संविधान के आर्टिकल 52 में लिखा है कि प्रेसिडेंट ऑफ INDIA होंगे, यानी INDIA के इस्तेमाल का चलन रहा है। मगर अचानक कार्ड पर प्रेसिडेंट ऑफ BHARAT लिखा देखा तो विपक्ष की नजर में साफ हो गया कि G20 के नारे का ही ख्याल नहीं रखा जा रहा है। क्या यही है G20 को लेकर मोदी सरकार की गंभीरता? क्या इसी के लिए हजारों करोड़ रुपए फूंक दिए गए कि इसके महत्व पर चर्चा की जगह अब BHARAT बनाम INDIA की बहस में देश को उलझाया जाए? कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने ट्वीट किया है कि संविधान के अनुच्छेद 1 को बदलकर लिखा जा सकेगा कि BHARAT that was India shall be a union of states, लेकिन आज तो इस राज्यों के संघ पर हमला हो रहा है। इस पर भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने ट्वीट कर कहा कि कांग्रेस को देश के सम्मान एवं गौरव से जुड़े हर विषय से इतनी आपत्ति क्यों है? BHARAT जोड़ो के नाम पर राजनीतिक यात्रा करने वालों को BHARAT माता की जय के उद्घोष से नफरत क्यों है? स्पष्ट है कि कांग्रेस के मन में न देश के प्रति सम्मान है, न देश के संविधान के प्रति, न ही संवैधानिक संस्थाओं के प्रति। उसे तो बस एक विशेष परिवार के गुणगान से मतलब है। तो अब यह मैच शुरू हो गया है। आप ही बताइए, अगर विपक्ष ने अपने गठबंधन का नाम INDIA रख लिया तो क्या इससे BHARAT का सम्मान कम हो गया?
संविधान और संवैधानिक संस्थाओं का सम्मान क्या केवल नाम रख लेने से कम हो गया? जी ट्वेंटी के पहले यह नया ट्वेंटी ट्वेंटी चलाया जा रहा है। जयराम रमेश ने तो Bharat का एक नया अर्थ दिया है, तो क्या इसे भी अब बदल देगी बीजेपी? रमेश ने लिखा है कि Bharat का मतलब bring harmony, amity, reconciliation and trust. उनका ट्वीट है कि मोदी इतिहास को तोड़ना मरोड़ना चाहते हैं और India को विभाजित करना जारी रख सकते हैं। India वो जो Bharat है, जो राज्यों का संघ है, लेकिन हम विचलित नहीं होंगे। आखिर क्या है India पार्टियों का उद्देश्य? ये है BHARAT, bring harmony, amity, reconciliation and trust. जुड़ेगा Bharat, जीतेगा India.
एक आदमी की सनक और बौखलाहट ने इस देश को उस कगार पर लाकर आज खड़ा कर दिया है कि हमारी पहचान पर सवाल उठ रहा है, हमारे नाम पर फब्तियाँ कसी जा रही हैं, सोशल मीडिया में और मीडिया में जोक्स चल रहे हैं, चुटकुले बनाए जा रहे हैं India और Bharat को लेकर। ये आपकी सनक और आपकी नफरत का नतीजा है मोदी जी। मुझे पता है कि आप India से डरते हैं, मुझे पता है कि आप अपने विपक्ष से नफरत करते हैं, लेकिन हमसे नफरत करने करते तो आप दुश्मनी देश से निभाने लगे। इस देश को हम लोग अपनी मां कहते हैं और मां के नाम के साथ खिलवाड़ कौन करता है? आपने तो वो दुष्कर्म भी करके दिखा दिया। इस देश में एक संविधान है और उस संविधान के आर्टिकल 1 ने हमें पहचान दी है, Bharat की हमें पहचान दी है, India की। और आपके ये जो कुत्सित प्रयास है हमारी पहचान के साथ खिलवाड़ करने का, वो असल में इस संविधान को बदलने के आपके दुष्कर्म का नतीजा है। आप चाहते हैं कि आप बाबा साहेब का बनाया हुआ ये संविधान बदल दीजिए। ये शगुफा इसलिए छोड़ा गया जिससे आपके भक्त और आपका चरण चुंबक मीडिया इसी पर डिबेट करता रहे। वो अडानी के महास्कैम पर आपसे सवाल ना पूछे, महँगाई पर चर्चा ना करे, बेरोजगारी पर बात ना करे, आर्थिक असमानता पर बात ना करे, आज भी जलते हुए मणिपुर पर सवाल ना उठाए। 100 रुपए का पेट्रोल India भी खरीद रहा है, 100 ही रुपए का पेट्रोल Bharat भी खरीद रहा है। आटे पर जीएसटी आपने India के लिए भी लगाई है और Bharat के लिए भी लगाई है। बेरोजगारी से इस देश का युवा India में भी जूझ रहा है और Bharat में भी जूझ रहा है। आर्थिक असमानता से लोग त्रस्त हैं India में भी और लोग त्रस्त हैं Bharat में भी। जलते हुए मणिपुर को देखकर India भी कांप उठता है और जलते हुए मणिपुर को देखकर Bharat की आत्मा भी सिहर जाती है। और अडानी के आपके नाक के नीचे पनपते हुए महाघोटाले पर India भी सवाल उठाता है और Bharat भी आपसे जवाब चाहता है। इस देश को अपनी बनाई हुई महँगाई से, अपनी बनाई हुई बेरोजगारी से, अपनी लगाई हुई नफरत की आग से, अपनी बनाई हुई आर्थिक असमानता से, अपने बनाए हुए अडानी के महाघोटाले से बख्श दीजिए India और Bharat दोनों को। Bharat जोड़ो यात्रा आपको जवाब है आपकी नफरत और आपकी कुत्सित राजनीति का। और जब हम कहते हैं जुड़ेगा Bharat और जीतेगा India, तो आपकी बौखलाहट, आपकी घबराहट स्वाभाविक है। Bharat माता भी हमारी है, India भी हमारा है, क्योंकि आप लोगों ने और आपके पूर्वजों ने तो ना इंडियन इंडिपेंडेंस की वॉर लड़ी, और ना भारत की स्वाधीनता संग्राम में धेले का योगदान किया। आप तब भी अंग्रेजों के साथ खड़े थे और तब भी कंस्पिरेसी करते थे। आज भी इस देश के 140 करोड़ लोगों के खिलाफ आपके ये जो प्रयास हैं वो कंस्पिरेसी है, वो साजिश है, वो षड्यंत्र है लोगों के खिलाफ, लोगों को उनके मुद्दों से विमुख रखने का।
हमें नहीं पता था कि भाजपा वाले इतने कमजोर लोग हैं, इतने इतनी जल्दी परेशान हो गए। अभी तो चंद हफ्ते हुए हैं INDIA नाम के इस गठबंधन को बने हुए, और आप खिलवाड़ करना आपने शुरू कर दिया। इनविटेशन भेजे जा रहे हैं रिपब्लिक ऑफ INDIA की जगह रिपब्लिक ऑफ BHARAT। साहब, आर्टिकल 1 में बड़ा क्लियर पोजीशन है, INDIA that is BHARAT। और अगर आप हमारे, हमसे डर करके, इस गठबंधन से डर करके, तो उसकी टैगलाइन पढ़ लीजिएगा। नीचे INDIA के नीचे टैगलाइन है, जुड़ेगा BHARAT जीतेगा INDIA। क्या क्या ले लोगे? इतनी परेशानी। कम से कम इस बात को स्मरण करिए कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने ये व्यवस्थाएं की थी। आप माला उनको पहनाते हैं, लेकिन अंतर्मन में बाबा साहब नहीं है। इसका प्रतिकार होगा ना आप INDIA हमसे ले पाओगे, ना BHARAT ले पाओगे। आपके हाथ में जो वो चीजें हैं ना, अभी मेजॉरिटी के कारण वो सब छीन ली जाएंगी, और यही अवाम करेगी जिसे INDIA से भी प्यार है और BHARAT से भी मोहब्बत है।
कहा जा रहा है कि कांग्रेस प्रेसिडेंट ऑफ BHARAT लिखने से परेशान क्यों है? तब तो बीजेपी स्वागत करने क्यों नहीं चली गई जब राहुल गांधी ने अपनी यात्रा का नाम BHARAT जोड़ो यात्रा रखा? यह है सरकार की तरफ से G20 के ठीक पहले एकता के प्रदर्शन की मिसाल। क्या INDIA की जगह BHARAT लिखने का या लिखवाने का यही मौका है? ऐसा क्यों किया गया? उधर G20 के भीतर भी एकता और एकजुटता का हाल अच्छा नहीं है। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग G20 में हिस्सा लेने BHARAT नहीं आएंगे। इनके नहीं आने को लेकर शुरू से ही हवा में अटकलें तैर रही थीं कि नहीं आएंगे। अब इसकी पुष्टि हो गई है। जो बाइडन की पत्नी को कोविड है, इस कारण जो बाइडन आएंगे या नहीं अटकलें चल रही हैं, मगर खबरें यह भी छपी हैं कि जो बाइडन BHARAT आ रहे हैं। जो बाइडन ने कहा है कि शी जिनपिंग के नहीं आने का उन्हें अफसोस है। बताया जा रहा है कि BHARAT के अमेरिका के करीब जाने के कारण शी जिनपिंग BHARAT नहीं आ रहे हैं। पर क्या यही कारण होगा शी जिनपिंग का नहीं आना? क्या इस बात के संकेत भी हैं कि सीमा विवाद के कारण जिनपिंग दिल्ली नहीं आना चाहते और अब BHARAT के प्रधानमंत्री के लिए बीजिंग जाना या किसी और ग्लोबल सम्मेलन में शी जिनपिंग से मिलना और मुश्किल होता जाएगा। हमें यह भी देखना चाहिए कि सीमा विवाद के बीच ऑनलाइन और ऑफलाइन कितने ही सम्मेलनों में शी जिनपिंग और नरेंद्र मोदी की मुलाकात हो चुकी है। शी जिनपिंग ने G20 की बैठक को ही क्यों चुना? G20 में 20 देश हैं। इस समूह में कोई ना कोई देश किसी से करीब होगा, अमेरिका से भी करीब होगा।
अकेले Bharat तो अमेरिका के करीब नहीं है, कुछ चीन और रूस के भी करीब होंगे। तो क्या इस आधार पर शी जिनपिंग ने फैसला किया होगा कि Bharat अमेरिका के करीब जा रहा है इसलिए दिल्ली नहीं जाते हैं? या करीबी परसों रविवार को तो नहीं आई, कई वर्षों से आती जा रही है। जब शी जिनपिंग को झूला झुलाया गया और महाबलीपुरम में शानदार स्वागत किया गया, तब भी तो Bharat अमेरिका के ही करीब था। अगर बाइडन की मौजूदगी कारण है, तब फिर सवाल उठता है कि नवंबर 2022 में जब बाली में G20 की बैठक हुई, तब भी शी और बाइडन मिले ही थे। वहां पर शी और मोदी भी मिले और अभी ब्रिक्स के दौरान जोहान्सबर्ग में भी मिले। क्या कोई और कारण है जिस पर अमेरिका के बहाने पर्दा डाला जा रहा है? चीन और अमेरिका के बीच विवाद और तनाव अलग ही स्तर का है, उनके आपस का है, लेकिन इसके बीच अमेरिका भी चीन से संवाद करता रहता है और रिश्ते सुधारने की कोशिश में लगा रहता है। इसी साल जून में अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी जे ब्लिंकन बीजिंग गए। 2019 के बाद अमेरिका की तरफ से पहली बार इतने वरिष्ठ लेवल का अधिकारी बीजिंग गया। उस समय पूर्व राष्ट्रपति ट्रंप के समय चीन को लेकर व्यापार युद्ध जोरों पर था। अमेरिका तरह-तरह के प्रतिबंधों की घोषणा कर रहा था। ब्लिंकन के बाद पूर्वी एशियाई और प्रशांत महासागर मामलों के असिस्टेंट सेक्रेटरी डेनियल क्रिटेनब्रिंक भी चीन गए। उनके साथ और भी कई उच्च स्तरीय अधिकारी गए। जुलाई महीने में ट्रेजरी सेक्रेटरी जैनेट येलेन और जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रपति के दूत जॉन केरी भी बीजिंग गए। और अभी पिछले सप्ताह अमेरिका की व्यापार सचिव जीना रेमोंडो ने चीन के अधिकारियों से मुलाकात की है। जीना रेमोंडो का एक बयान है कि व्यापार को लेकर हमारी चीन से घोर प्रतिस्पर्धा है, हम इसे मैनेज करना चाहते हैं, टकराव किसी के हित में नहीं है। संवाद की कमी से दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ जाता है। अमेरिका में भी खबरें चल रही हैं कि नवंबर के महीने में सैन फ्रांसिस्को में 21 देशों के Asia Pacific Economic Cooperation APEC की बैठक होने वाली है। इसमें शी जिनपिंग के नहीं आने की चर्चा शुरू हो गई है। इसे लेकर चीन अभी से शर्तें थोप रहा है। हालांकि अमेरिका को उम्मीद है कि शी जिनपिंग आएंगे और वहां के अखबारों में छपा है कि अमेरिकी अधिकारियों का चीन जाने के पीछे एक मकसद यह भी है कि शी जिनपिंग इन कार्यक्रमों में हिस्सा लें। ऐसे में G20 में शी जिनपिंग का नहीं आना अमेरिका के लिए एक झटका लगता है। नवंबर 2020 में जब बाली में G20 का सम्मेलन हुआ, तब उस बैठक की एक बड़ी हाईलाइट यह भी रही कि राष्ट्रपति बनने के बाद पहली बार जो बाइडन और शी जिनपिंग के बीच बातचीत हुई। इस एक साल के दौरान चीन और अमेरिका के बीच इतना क्या खराब हुआ है कि शी जिनपिंग बाइडन के कारण Bharat नहीं आ रहे हैं।
President Xi एब्सेंस एक सेटबैक है यूनाइटेड स्टेट्स के लिए बिकॉज़ ये चाइना एक मैसेज इश्यू कर रहा है that it lacks confidence in what it could do with President Biden at this time because दो तीन बड़ा मीटिंग हुआ था रिसेंटली उसके बाद चाइना को जो कॉन्फिडेंस है यूएस में वो प्रोग्रेसिवली बहुत कम हो रहा है। US is uh, doing things which only uh, is worsening the climate of relationship between those two countries. Uh, United States has launched uh, various sanctions against uh, exports to China, uh, जो critical uh, semiconductors, chips, particularly chips for artificial intelligence and several other things. Uh, besides, uh, China, US uh, made alliances to deny chips supplied by other countries and other uh, important technologies. Like uh, the overall climate right now is very uh, negative and it has uh, reached, it's gradually reaching a point of no return. And uh, that could be, that is the reason why China may have decided uh, that there is little point in meeting President Biden at uh, G20 leaders meeting here. China-India relations are certainly not, um, uh, they're not harmonious at this point of time. Uh, but uh, China doesn't see India as certainly as a major player uh, for in the current uh, international strategic balance. Uh, China's major fight is with the United States. Um, it may not care, care so much for countries like India, Japan, or for that matter, uh, you know, other Western countries. Uh, China singularly is focused only on US.
America और चीन की अपनी लड़ाई है जो केवल व्यापार तक सीमित नहीं है। कभी ताइवान को लेकर मोर्चा खुल जाता है तो कभी किसी और देश को लेकर। रूस के राष्ट्रपति पिछले कई सम्मेलनों में नहीं जा रहे हैं, मगर भारत की अध्यक्षता में हो रहे जी ट्वेंटी के लिए दिल्ली ना आकर वे बीजिंग जाने का ऐलान करते हैं, जहां अक्टूबर में बेल्ट एंड रोड फोरम की बैठक होनी है। भारत और यूरोप के कई देशों ने इस प्रोजेक्ट का विरोध किया है। तो क्या दोनों भारत इसलिए नहीं आ रहे हैं क्योंकि जो बाइडन से बचना चाहते हैं? अगस्त के महीने में दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में शी जिनपिंग और मोदी की मुलाकात हुई थी। इस मुलाकात के बारे में दोनों देशों ने अलग-अलग बयान जारी किए, जिससे साफ पता चल रहा था कि पूर्वी लद्दाख के हिस्से में चीन अपनी दावेदारी किस तरह से रखने जा रहा है। नवंबर 2022 में बाली में भी शी जिनपिंग और मोदी की मुलाकात हुई। सितंबर 2022 में उज्बेकिस्तान के समरकंद में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का सम्मेलन हो रहा था। शी जिनपिंग और मोदी एक साथ मंच पर आए और उन्होंने भारत की अध्यक्षता पर मुबारकबाद दी। यह भी कहा कि हम इस दौरान भारत का सहयोग करेंगे।
इसी शिखर सम्मेलन में जब मोदी पुतिन से मिले तब उन्होंने कहा था कि आधुनिक युग युद्ध का नहीं है। जिस तरह से व्यापार को लेकर अमेरिका और चीन के बीच युद्ध सा चल रहा है, वैसा एकदम भारत और चीन के बीच नहीं है। सीमा पर तनाव है, मगर इसके बाद भी भारत जमकर चीन से आयात कर रहा है। चीन को भारत से जबरदस्त कमाई हो रही है। कई लेख में इसकी चर्चा आई है कि भारत चीन का प्रतिद्वंदी बन सकता है, लेकिन वो दिन अभी बहुत दूर है। दोनों की अर्थव्यवस्था में काफी अंतर है। पायदान पर भले भारत का स्थान चीन के बाद आता है, मगर चीन की अर्थव्यवस्था 18 ट्रिलियन डॉलर से अधिक की है, भारत की 4 ट्रिलियन डॉलर से कम। शी जिनपिंग हर सम्मेलनों में जाते हैं, यह जरूरी नहीं है। जैसे इसी वक्त 5 से 7 सितंबर के बीच जकार्ता में एशियाई देशों के संगठन आसियान की बैठक में शी जिनपिंग नहीं गए हैं, अपने प्रधानमंत्री को भेजा है। चीन के प्रधानमंत्री ली कियांग जकार्ता से ही भारत आएंगे। मोदी भी इस कार्यक्रम में गए हैं, लेकिन इसके बाद भी साफ साफ नहीं होता कि शी जिनपिंग ने भारत आने से क्यों इनकार किया, इसकी क्या वजह हो सकती है। केवल मेहमानों का आना और नहीं आना ही बड़ी घटना नहीं है, बल्कि इनके आने से पहले जो बैठकें हुई हैं अलग-अलग विषयों पर, उनमें भी साझा सहमति नहीं बन पाई है। दिल्ली जी ट्वेंटी के लिए तैयार हो चुकी है। शहर में जगह-जगह फव्वारे चालू हो चुके हैं। जी ट्वेंटी के बोर्ड चमकने लगे हैं और दीवारों पर चित्रकारी कर दी गई है। सवाल उठ रहा है कि इतनी भव्य तैयारी के बाद भी यह सम्मेलन एक बड़ा सवाल छोड़ रहा है। इसी साल फरवरी से लेकर अब तक अलग-अलग विषयों पर जी ट्वेंटी की कई बैठकें चली। 19 बैठकों में एक भी साझा बयान जारी नहीं हुआ। इस बैठक से क्या निकला, इसकी रिलीज जारी की गई, जिसे आउटकम स्टेटमेंट कहा जाता है। ज्वाइंट स्टेटमेंट के उलट आउटकम स्टेटमेंट का मतलब है कि भाग लेने वाले देशों में आम सहमति नहीं बन सकी, मगर कहा जाता है कि बाली में भी ऐसा ही हुआ। फरवरी महीने में वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक के गवर्नर की बैठक हुई, उसमें कोई साझा बयान जारी नहीं हुआ। मार्च महीने में दिल्ली में जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की बैठक हुई, उसमें भी कोई साझा बयान जारी नहीं हुआ। यहां तक कि कृषि मंत्रियों की बैठक में भी नहीं हुआ। जी ट्वेंटी के पर्यटन मंत्रियों और शिक्षा मंत्रियों के सम्मेलन में भी नहीं हो सका। श्रम मंत्रियों और ऊर्जा मंत्रियों की बैठक के बाद के नोट में चीन का बयान जोड़ा गया कि जी ट्वेंटी सुरक्षा कारणों पर बात करने का प्लेटफॉर्म नहीं है, वह किसी भी बयान में जियोपॉलिटिकल सामग्री का विरोध करता है। तो आप देखते हैं कि चीन का कितना दबदबा है। वह साझा बयान भी जारी नहीं करने देता है और उसके राष्ट्रपति सम्मेलन में भी नहीं आते हैं। जी ट्वेंटी की इन बैठकों पर रूस और यूक्रेन का भी असर रहा। यहां तक कि इन कारणों से पर्यटन से लेकर कृषि के मुद्दों पर भी सहमति नहीं बन सकी। जो सम्मेलन इतना हासिल नहीं कर सकता, उससे क्या ठोस निकलने वाला है, इसे लेकर बहस की रात लंबी होने वाली है। बताया जाता है कि यूक्रेन युद्ध को लेकर चीन और रूस इसमें रुकावट डालते रहे हैं। भारत की कोशिश है कि अंत अंत में एक साझा बयान आए ताकि उसकी अध्यक्षता में होने वाले इस सम्मेलन की छाप गहरी हो, लेकिन चीन और रूस के टॉप लीडर के बिना इस साझा बयान की अब क्या अहमियत रह जाएगी? अभी तो साझा बयान के भविष्य पर ही प्रश्न चिन्ह है। जी ट्वेंटी के शेरपा अमिताभ कांत का कहना है कि वे आशावादी हैं। उन्होंने कहा कि रूस यूक्रेन युद्ध बड़ा मुद्दा नहीं है, विकास पर जोर रहेगा, लेकिन विकास से जुड़े मंत्रालयों की बैठक के बाद भी तो साझा सहमति नहीं बन पाई है। Bharat के लिए यह बड़ी चुनौती होगी। अगर साझा बयान जारी नहीं हुआ तो G20 के इतिहास में ऐसा पहली बार होगा। पिछले साल नवंबर में बाली में इंडोनेशिया की अध्यक्षता में G20 की बैठक हुई थी। उस बैठक में तो साझा बयान जारी हुआ, यूक्रेन युद्ध की निंदा भी हुई। G20 के शेरपाओं की 17 दिनों तक बैठक चली, उसके बाद एक बयान जारी हुआ। काफी बड़ी बात थी कि साझा बयान जारी हुआ, क्योंकि उस समय भी सदस्य देशों और रूस चीन के बीच इस मसले पर सहमति नहीं थी। जारी किए जाने के बाद इस बयान को लेकर रूस ने युद्ध वाले पैराग्राफ पर आपत्ति जताई है। बाली के डिक्लेरेशन में वो वजन तो नहीं जो आमतौर पर होता है, मगर दुनिया भर में हेडलाइन छपी कि रूस ने यूक्रेन युद्ध पर साझा बयान स्वीकार किया। जब इंडोनेशिया इतनी बड़ी कूटनीतिक सफलता हासिल कर सकता है, तब Bharat क्यों नहीं कर पा रहा है? क्या Bharat कर पाएगा? Bharat में रूस के राजदूत डेनिस एलिपोव ने बैठक से एक हफ्ता पहले कहा कि पश्चिम के देशों को बाली घोषणा पत्र में युद्ध पर शामिल पैराग्राफ को बदलने को लेकर सोचना चाहिए, मगर वो उसे रखना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि उसकी भाषा को दिल्ली के सम्मेलन में बदला जाना चाहिए। फॉरेन कॉरेस्पॉन्डेंट क्लब में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि अगर किसी मुद्दे पर आपसी सहमति नहीं बन रही है तो उसे हटा दिया जाना चाहिए, क्योंकि G20 में राजनीतिक मुद्दों को जगह नहीं दी गई है। विदेश मामलों के जानकारों के अनुसार सम्मेलन से पहले ऐसे बयान सामूहिक सहमति पर गंभीर सवाल खड़े कर रहे हैं। हमें याद रखना चाहिए कि बाली में शी जिनपिंग थे, दिल्ली में शी जिनपिंग नहीं होंगे और ना ही पुतिन। बाली के बयान में लिखा था कि आज का दौर युद्ध का नहीं है। ये और बात है कि निंदा कागजी साबित हुई, युद्ध आज भी जारी है और आज के दौर में ही जारी है। फिर ऐसे आयोजनों की क्या प्रासंगिकता रह जाती है? जब से यूक्रेन युद्ध शुरू हुआ है, G20 का यह दूसरा सम्मेलन है, G7 का सम्मेलन हो चुका है। इन बड़े नेताओं ने जितनी डींगें हाँक ली हों, फोटोएं खिंचवा ली हों, मगर सच्चाई यही है कि इनसे युद्ध नहीं रुका और इनके रिकॉर्ड बताते हैं कि आगे भी नहीं रुकने वाला। प्रतिबंधों से भी कुछ नहीं हुआ। यूरोप रूस से खुलकर गैस का आयात कर रहा है। G20 का थीम है वसुधैव कुटुंबकम। चीन को इस पर भी ऐतराज था, मगर वो बहस चीन ने बेकार ही की। सवाल है कि एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य के नारे की सुंदरता क्या फीकी नहीं रह जाएगी अगर इसके दो बड़े सदस्य ही ना आए? इनकी आपस की लड़ाई थम नहीं रही है तो फिर एक पृथ्वी एक परिवार का क्या मतलब? सभी आते तो एक मंच पर लाने और एक लक्ष्य के लिए एकजुट करने की चुनौती बनती और उसे पार करने पर प्रधानमंत्री की तारीफ होती। अब तो दो बड़ी चुनौतियां ही नहीं हैं तो फिर इसका हासिल क्या रह जाएगा? G20 को लेकर दिल्ली के राजनीतिक दलों के बीच 2020 का मैच चालू हो चुका है। इलेक्ट्रिक बसों को लॉन्च करने के लिए मुख्यमंत्री भी झंडा दिखाने पहुंच रहे हैं और उपराज्यपाल भी, जबकि यह काम दोनों में से कोई एक कर सकता था। उपराज्यपाल को वहां जाने की क्या जरूरत थी? लेकिन बीजेपी दावा कर रही है कि मोदी जी ने बस दे दी तो आम आदमी पार्टी को बताना पड़ रहा है कि इस बस का खर्चा दिल्ली ने भी उठाया। विदेश राज्य मंत्री आम आदमी पार्टी पर आरोप लगा रही हैं कि आम आदमी पार्टी की सरकार ने कुछ नहीं किया। उधर राघव चड्ढा वीडियो जारी कर दिल्ली को सुंदर बनाने का श्रेय अपनी पार्टी की सरकार को दे रहे हैं। दिल्ली में विकास का साझा श्रेय नहीं ले पा रहे हैं, सब अपने अपने हिस्से का बांट कर श्रेय ले रहे हैं। केंद्र सरकार के मंत्रियों को उदारता दिखानी चाहिए थी इस वक्त और श्रेय लेने की बहस से पीछे रहना चाहिए था, मगर वे खूब आगे हैं, विदेश राज्य मंत्री आगे हैं। दिल्ली के विकास को लेकर इस तरह से दावे हो रहे हैं जैसे पंचायत चुनाव से पहले सरपंच ने पानी की टंकी बनवाकर बहुत बड़ा काम कर दिया हो। BHARAT में अलग ही G20 चल रहा है। नमस्कार, मैं Ravish Kumar.